हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का ashish singh lectures की लेटेस्ट लाइव स्ट्रीम में। दोस्तों, इस लाइव स्ट्रीम में हम लोग जो है बात करने वाले हैं Concave और Convex मिरर के बारे में, Lens के बारे में। मिरर नहीं, मिरर पढ़ चुके हैं अपन। तो Concave और Convex मिरर को अपन डिस्कस कर लिया था, अब Lens शुरू हो गया है। और आज की क्लास में एक छोटी सी वार्निंग है, मिरर शब्द बहुत ज़्यादा जबान पे बैठा रहता है, तो हो सकता है कि मैं कभी गलती से Convex के साथ में मिरर वर्ड यूज़ कर लूँ। आप बाय डिफॉल्ट समझ लेना कि मैं Lens की ही बात कर रहा हूँ। तो आज हम डिस्कस Lens को ही करेंगे, अपवर्तन को ही डिस्कस करेंगे। मेरे मुंह से अगर गलती से परावर्तन या मिरर जैसा कुछ निकलता है तो उसको पहले से आप एक्सक्यूज कर देना, ये मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ। और वन शॉट वीडियो रहने वाला है, है ना, वन शॉट वीडियो रहने वाला है। इसके अंदर बहुत ज़्यादा कंटेंट कवर करेंगे अपन, एक घंटे की लगभग क्लास रहेगी, ज़्यादा भी हो सकती है। और उसमें जो है हम लोगों का टारगेट क्या है पहले वो सुन लीजिए। सबसे बड़ा टारगेट है कि हम लोग Lens क्या होता है ये अच्छे से समझ लेंगे। Concave और Convex Lens अर्थात उत्तल और अवतल Lens से संबंधित जितने भी टॉपिक हैं, मतलब पहला टॉपिक ये है कि इन दोनों के बारे में बात करना, इनके बारे में पदों को डिस्कस करना, टर्म्स को डिस्कस करना, शब्दावली को डिस्कस करना, वो आज कर लेंगे अपना पूरा कंप्लीट। और इनसे प्रतिबिंब निर्माण, सबसे बड़ा चैप्टर है क्लास टेंथ Physics का, वो आज 95% खत्म हो जाएगा। बचा हुआ कल मैं छोटी क्लास लेके फिनिश कर दूंगा। फिर हम बढ़ेंगे अगले चैप्टर की तरफ। चलिए तो शुरुआत करते हैं। Very good evening to all of you, सभी को नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, whichever you feel connected with, let's get started. सबसे पहली बात ये समझो प्यारे बच्चों, छोटी क्लास में हो आप लोग, धीरे धीरे से पढ़ाऊंगा आपको ताकि मजा आए। Lens क्या होता है पहले वो चीज देखते हैं। Lens क्या चीज है? Lens एक्चुअल में वो पारदर्शी माध्यम होता है जिससे प्रकाश का अपवर्तन हो सकता है। ठीक है, दो पृष्ठों से घिरा हुआ एक पारदर्शी माध्यम जिसमें कोई एक पृष्ठ या कभी-कभी दोनों गोलीय होते हैं, उसे हम लोग Lens का नाम देते हैं। Lens बहुत प्रकार के होते हैं, अभी मैं इतना डीप में नहीं लेके जाऊंगा आपको, बट ये बात समझें कि मैंने जो चश्मा पहन रखा है या जो भी बंदा चश्मा पहनता है उसके जो लगा होता है जिससे हम लोगों को चीज़ें साफ दिखाई देती हैं, वो Lens ही होता है एक्चुअल के अंदर। तो Lens क्या है? Lens की सिंपल परिभाषा है, नोट करो कमेंट सेक्शन में या फिर कॉपी में, कि दो पृष्ठों से घिरा हुआ पारदर्शी माध्यम। तो दो पृष्ठों से घिरा हुआ पारदर्शी माध्यम, यह होता है आपका Lens। दो पृष्ठों से घिरा हुआ पारदर्शी माध्यम जिसका एक या दोनों पृष्ठ गोलीय होते हैं, माध्यम जिसका एक या दोनों पृष्ठ गोलीय हों, दोनों पृष्ठ गोलीय हों, वो कहलाता है आपका सिंपल सा Lens. अब उत्तल Lens क्या होता है वो समझिए। अब Lens में भी अगर दोनों पृष्ठ गोलीय हैं तो उसको अपन गोलीय Lens कहते हैं। दोनों पारदर्शी पृष्ठ जो है वो गोलीय हैं, दोनों पृष्ठ गोलीय हैं। अगर दोनों पृष्ठ गोलीय हों तो उसको अपन क्या बोलते हैं, अगर दोनों पृष्ठ गोलीय होते हैं तो उसको गोलीय Lens कहते हैं। समझ जाओगे अभी आप। देखो इधर देखो ध्यान से, ये दो प्रकार के Lens हैं, दोनों पृष्ठ गोलीय हैं, ये पृष्ठ भी उत्तल है, ये पृष्ठ भी उत्तल है, तो इसको सिंपल भाषा में उत्तल Lens के नाम से जानते हैं। देखो दिमाग में फिट करो, अपने आप समझ में आ जाएगा, बाद में आप उसको रिकॉल कर लोगे। ये अवतल Lens के नाम से जाना जाता है, इसको बोलते हैं उत्तल Lens, इसको बोलते हैं अवतल Lens। ठीक है, आगे समझिए। अब ये बात है सबसे इंपॉर्टेंट, इसका एक कॉपी अपन बना के रख लेते हैं पहले। ठीक है, अब ध्यान दीजिए, ओके, अब इधर ध्यान दीजिए। उत्तल Lens की एक और परिभाषा है, अभी दिखाऊंगा मैं आपको प्रैक्टिकली दोनों Lens, चिंता मत करो। उत्तल Lens की परिभाषा क्या है, एक और परिभाषा है इसकी, ऐसा गोलीय Lens जो बीच में मोटा है, किनारों पे पतला है। ऐसा गोलीय Lens बीच में मोटा, किनारों में पतला, बीच में मोटा है, किनारों से पतला है, उसे अपन क्या बोलते हैं, उत्तल Lens कहते हैं। अवतल Lens की भी एक सिंपल परिभाषा बन सकती है, बीच में से पतला है, किनारों से मोटा है, तो बीच में से पतला, किनारों से मोटा। तो अगर बीच में से मोटा हो किनारों से पतला है तो उत्तल Lens है, बीच में से पतला है किनारों से मोटा है तो वो आपका अवतल Lens है। अब आप इस चीज को समझने की कोशिश करो प्यारे बच्चों कि दोनों प्रैक्टिकल लाइफ में कैसे दिखते हैं, मैं आपको थोड़ा सा वो बताता हूं, ध्यान से देखिएगा। तो मेरे हाथ में दोनों Lens हैं, बिल्कुल पास से अपन देखेंगे क्लोजअप, तब जाकर के आपको थोड़ा क्लियरेंस आएगा, दोनों Lens होगा, ध्यान से देखिएगा। अब इस Lens को देखिए आप ध्यान से, एक सेकेंड ना, हम्म, इस Lens को ध्यान से देखो, इसको जब पकड़ते हैं ना तो ये Lens बीच में से मोटा है, ये देखो इधर से ये मोटा है और किनारों से ऊपर से और नीचे से ये पतला है। तो जब मैं इसको अपने हाथ से ऐसे पकड़ता हूँ ना तो मुझे बीच में उभार फील होता है और दोनों किनारों पे पतलापन फील होता है। मतलब ये जो है ये आपका उत्तल Lens है, ठीक है। ऐसे देखने में दोनों समझ में नहीं आते हैं, बिल्कुल पास से देखने पर क्लियर होता है, देखने में दोनों सेम ही लगेंगे आपको। पर इसको आप देखो हल्का सा देखो, ऐसे देखो तो यहाँ बीच में से पकड़ने पर ये मोटापन का फीलिंग देगा और किनारों से ये पतला पतला लगेगा आपको। तो ये है आपका उत्तल Lens. अब बात करें इसकी, तो इसमें क्या होता है, बीच में से जब इसको पकड़ते हैं, ऐसे देखने में समझ में नहीं आएगा देखो आपको, पर जब बीच में इस पे हाथ फेरते हैं ना, तो जब बीच में से हाथ फेरते हैं तो बीच में बिल्कुल पतला हो जाता है ऐसे पकड़ने पर। तो मेरी जो दोनों उंगलियां हैं उनके बीच के गैप से मुझे आइडिया लगता है कि ये अवतल Lens है, क्योंकि जब मैं इन दोनों उंगलियों से यहाँ पकड़ता हूँ तो आप खुद देखिए ये मेरे उंगलियों के बीच में गैप इतना है, और अगर इसी को मैं बीच में से पकड़ता हूँ तो मेरी उंगलियों के बीच में गैप कम है। तो जब अगर किनारों से पकड़ूंगा तो इतना गैप रहता है लगभग, और जब उसको बीच में से पकड़ रहा हूँ ऐसे तो वो गैप लगभग इतना है। तो बीच में से पकड़ने पर लगभग गैप इतना है और किनारों से पकड़ने पर लगभग गैप इतना है। तो किनारों से सेंटर में जा रहे हैं, किनारों से जब बीच में जा रहे हैं तो गैप कम हो रहा है। तो ये आपका है अवतल Lens. ये कुछ इस तरह का है जैसा आपको बोर्ड के ऊपर नजर आ रहा था। उम्मीद करता हूं कि मैंने आपको हल्का फुल्का आइडिया दे दिया है Lens के बारे में, ठीक है। तो ये बात है, ये एक्चुअल में, ये एक्चुअल में पॉइंट है। अब बात ये है, इन दोनों लेंसों के बारे में बात करेंगे, जैसे अपन ने दर्पण के बारे में बात की थी। अभी इनसे अपन Image Formation डिस्कस करेंगे कि प्रतिबिंब निर्माण होता कैसे है, और क्योंकि आपने दर्पण वाला पढ़ रखा है ना तो आपको ये बहुत अच्छे समझ में आएगा। सबसे पहले इस Lens का जो केंद्र है उसे हम लोग प्रकाशिक केंद्र के नाम से जानते हैं। इस Lens का जो केंद्र है उसे भी हम प्रकाशिक केंद्र के नाम से जानते हैं। तो मैं टर्म्स बताऊंगा, आप लोग नोट करते चलें भले ही। सबसे पहली टर्म है प्रकाशिक केंद्र। तो सबसे पहली टर्म है प्रकाशिक केंद्र। फर्स्ट टर्म ओ, ओ आपका है प्रकाशिक केंद्र।
ऑप्टिकल सेंटर बोलते हैं इसको। तो जो Lens का केंद्र होता है उसे अपन लोग क्या बोलते हैं, प्रकाशिक केंद्र के नाम से जानते हैं। Lens के केंद्र को अपन प्रकाशिक केंद्र कहते हैं। और आप ये बात कमेंट सेक्शन में भी लिख दें ताकि आपको भी याद हो जाए। दूसरा पॉइंट, ये दोनों Lens में जैसे ये वाला हिस्सा है तो ये भी किसी ना किसी गोले का भाग है, आप देख सकते हो। इधर जो हिस्सा है वो भी किसी ना किसी गोले का भाग है, राइट। तो ये दोनों जिस गोलों के भाग हैं उन गोलों के केंद्र को हम लोग वक्रता केंद्रों के नाम से जानते हैं। मतलब ये भी एक वक्रता केंद्र इधर हो गया C1 इस वाले हिस्से का, और उधर वाला वक्रता केंद्र इस गोले का केंद्र। तो दो वक्रता केंद्र होते हैं C1 और C2। तो दूसरी बात जो आपको याद रखनी है C1 C2, जिन्हें हम बोलते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर। आपके दर्पण में एक था, यहाँ पे दो हैं, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर जिसे हम लोग वक्रता केंद्र के नाम से भी जानते हैं। ऐसे ही अगर आप इसको देखोगे तो इसके अंदर भी आपको ये सेम चीज दिखाई देगी। थोड़ा इसको इधर ले जाते हैं अपन। हम्म, तो देखें ये भी किसी ना किसी गोले का भाग है ये हिस्सा, और ये भी किसी ना किसी गोले का भाग है। लेफ्ट वाले को अपन वन कहते हैं तो ये सी वन, राइट वाले को टू कहते हैं तो ये हो गया आपका सी टू। तो इसके अंदर भी आपको देखने को मिलेंगे सी वन सी टू, अर्थात इसके अंदर भी आपको देखने को मिलेंगे दो वक्रता केंद्र। चमका तो लिखें कि जो गोलीय दर्पण है, परिभाषा सुनो इसकी, जो गोलीय दर्पण है उनके जो गोलीय पृष्ठ हैं वो जिस गोले से मिलके बने हैं उन गोलों के केंद्र को अपन क्या बोलते हैं, उन दोनों के केंद्र को अपन कहते हैं आपका वक्रता केंद्र। अब अगर एक काम करें अपन छोटा सा कि इन C1, O और C2 इनको मिलाने वाली एक सीधी रेखा बना लें इस तरह से, जो इन तीनों को मिलाती भी जा रही है, तो उसको अपन कहेंगे मुख्य अक्ष। तो ये जो आप देख रहे हो ये आपका कहलाएगा मुख्य अक्ष। बिल्कुल ऐसे ही यहां पे भी हो सकता है, अगर आप इधर भी ध्यान दें तो आप अगर C1O और C2 इनको मिलाने वाली सीधी रेखा की बात करो जो इनको तीनों को मिलाती है, तो ये कहलाएगी आपके इस Lens का मुख्य अक्ष। उम्मीद करता हूं आपको सबको समझ में आ रहा है बिना किसी कंफ्यूजन के, ठीक है।
इस गोले की त्रिज्या क्या होगी, इधर वाले की, ओ से लेकर के सी वन तक देख लो, वैसे त्रिज्याओं की चिंता नहीं है, ओ से लेकर सी वन तक ये त्रिज्या है इस गोले की, और ओ से लेकर सी टू ये त्रिज्या है इस गोले की, और दोनों सेम है इसलिए मैंने आर बोला है। आर आपका कहलाएगा वक्रता त्रिज्या। आप चाहो तो इसको आर वन are to भी लिख सकते हो, नहीं तो आपका आर वन are to बराबर है तो आप आर वन बराबर are to बराबर आर लिख सकते हो। यह है वक्रता त्रिज्याएं, वक्र वाह हो गया ये, वक्रता त्रिज्याएं। तो सबसे पहले इस बात को समझें कि आपका जो गोलीय Lens है वो गोलीय Lens किसी न किसी गोले का भाग है, दोनों पृष्ठ उसके, उसके दोनों पृष्ठ जिस गोले का भाग है उसके केंद्र को अपन लोग क्या नाम देते हैं, वक्रता केंद्र, और उस गोले की त्रिज्या को, अब इस गोले की त्रिज्या क्या होगी, ये इस गोले की त्रिज्या क्या होगी, ये लगभग उस गोले की त्रिज्या को अपन क्या बोलते हैं, वक्रता त्रिज्याएं कहते हैं। आर वन और are to, और लगभग आर वन are to बराबर है तो सिंपल आप आर भी लिख सकते हो। और यही आर अगर आप यहां ढूंढना चाहो तो यहां भी ये आर आप ढूंढ सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। अगर यहां पे आर ढूंढना चाहें तो ये आपका आर है। आप चाहो तो आर वन are to बोलो, चाहो तो आपका आर वन are to बराबर है तो उनको आप आर वन बराबर are to बराबर आर भी बोल सकते हो। ठीक है, बताइए यहां तक क्लियर है एकदम बढ़िया समझ में आ गया मक्खन, एकदम सबको बढ़िया समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं हो रही, कोई डाउट नहीं हो रहा। चलो आगे बढ़ते हैं। अब प्रतिबिंब निर्माण शुरू करते हैं अवतल Lens, उत्तल Lens द्वारा। तो अब हमारा टॉपिक होने वाला है उत्तल Lens द्वारा प्रतिबिंब निर्माण। तो अब आप हेडिंग लगा लीजिए, उत्तल Lens द्वारा प्रतिबिंब निर्माण। अब उत्तल Lens द्वारा प्रतिबिंब निर्माण कैसे देखने वाले हैं पहले वो समझिए। ये आपका Lens है। सबसे पहले तो आपको ये जानना पड़ेगा कि कौन-कौन सी किरणों की आप मदद लेने वाले हैं। यह आपका प्रकाशिक केंद्र ओ हो गया, यहाँ पे आपका सी टू, यहाँ पे आपका सी वन। ध्यान सुनिएगा, क्योंकि प्रतिबिंब निर्माण में एक बहुत बड़ा लॉजिक होता है। प्रतिबिंब निर्माण में एक बहुत बड़ी चीज होती है कि प्रतिबिंब निर्माण का सबसे बड़ा पॉइंट यह है कि अगर एक बिंब का आपको प्रतिबिंब बनाना है, अगर एक बिंब का आपको प्रतिबिंब बनाना है तो एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको बिंब से, बिंब क्या होता है, अपन जिसको भी दर्पण या Lens के सामने रखते हैं उसको बिंब बोलते हैं। जैसे अपने दर्पण में देखा था, बिंब का बाद में जो बनता है वो प्रतिबिंब होता है।
बिंब से अपन को दो किरणें निकालनी होती हैं, वो दो किरणें जाकर के जहाँ भी मिलती हैं परावर्तन या अपवर्तन के पश्चात, कम ऑन फिर से मेरी बात सुनो, अपन को बिंब से दो किरणें निकालनी होती हैं, वो दो किरणें जाकर के जहाँ भी मिलती हैं परावर्तन या अपवर्तन के पश्चात वहाँ बन जाता है उसका प्रतिबिंब। समझ में नहीं आया? कोई बात नहीं। आप ये देखो होगा क्या, सारे केसेस में मैं दो किरणें निकालूँगा, वो दो किरणें अपवर्तन के बाद या तो अपने आप कहीं मिलेंगी या हम उनको जबरदस्ती मिलाएँगे, पर जहाँ भी वो मिल रही होंगी वहाँ बनेगा प्रतिबिंब। तो उससे पहले मुझे आपको मिलवाना पड़ेगा कि वो किरणें कौन-कौन सी हैं जिनसे आप प्रतिबिंब बनाने वाले हो। ध्यान से देखिएगा, सबसे पहली किरण होगी हम जो समांतर भेजेंगे मुख्य अक्ष के, मुख्य अक्ष के समांतर किरणें, ये जो Lens है आपका उत्तल Lens, मुख्य अक्ष के जो भी समांतर किरणें आती हैं वो अपवर्तन के पश्चात एक बिंदु से गुजरती हैं और उस बिंदु का नाम है फोकस बिंदु। अगर किरणें इधर से आ रही हैं तो इधर फोकस से गुजरेंगी, इधर से आ रही होंगी तो इधर से गुजरेंगी। ये जो फोकस बिंदु होता है ये ओ और सी टू के बिल्कुल बीच में होता है और इसको बोलते हैं फोकस। तो सबसे पहली किरण जो आपको याद कर लेनी है अभी के अभी वो ये है कि मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली किरणें अपवर्तन के पश्चात, नोट करो भले ही कि मुख्य अक्ष के समांतर कर दूं थोड़ा इसको, हम्म, हम्म, मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली किरणें अपवर्तन के पश्चात कहाँ से गुजरती हैं, तो याद रखें मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली किरणें अपवर्तन के पश्चात फोकस से गुजरती हैं। फोकस खटाक इस तरह से। दूसरी किरण सुनिए, दूसरी किरण के बारे में यह है कि अगर कोई किरण प्रकाशिक केंद्र से होती हुई जाएगी, जैसे मान लो ये किरण है प्रकाशिक केंद्र ओ से होती हुई जा रही है, तो प्रकाशिक केंद्र से होती हुई जाने वाली किरण पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, वो बिल्कुल सीधी की सीधी निकल जाएगी। इनकी काटापीटी के बारे में मत सोचो आप, चलो हटाओ, अपन एक नेक्स्ट सेक्शन पे करते हैं, अपन दूसरे वाले पे देखते हैं, इस पे देखते हैं, क्योंकि मैं नहीं चाहता किसी भी बच्चे को किसी भी प्रकार का कोई कंफ्यूजन हो टॉपिक के अंदर। ध्यान से देखिए, ये आपका ओ, इधर F two, C two, F one, C one. जैसे मान लीजिए कोई प्रकाश किरण आपकी आती है जो ओ से होती हुई गुजरती है ऐसे, तो नियम यह है, रूल यह है कि अगर कोई प्रकाश किरण ओ से होती हुई जाती है तो बिना अपने पथ से विचलित हुए, बिना अपने रास्ते से भटके, वो बिल्कुल सीधी निकल जाती है। ये दूसरी किरण है, ठीक है। इस दूसरी किरण के बारे में ध्यान रखिए। तीसरी किरण कौन सी है वो समझिए।
जो आपके काम आएगी प्रतिबिंब निर्माण में। तीसरी किरण पे ध्यान दीजिए। तीसरी किरण यह है, देखो थोड़ा गेम खेलोगे तो समझ में अच्छा आएगा। अगर कोई किरण समांतर आ रही है तो वो फोकस से गुजर रही है, चेक करो खुद ही, मैं तो कुछ बोल नहीं रहा, सब कुछ सामने दिख रहा है। जो किरण समांतर आ रही है वो फोकस से गुजर रही है ना, गुजर रही है फोकस से। अगर कोई किरण फोकस से होती हुई आती है तो उसका क्या होगा? वापस से, अगर कोई किरण समांतर आती है तो फोकस से गुजरती है, अगर कोई किरण फोकस से आ रही होगी तो बाद में क्या हो जाएगी? समांतर। बिल्कुल सिंपल, बिना किसी पंगे के, है ना। ध्यान दीजिए, जैसे इधर देखिए, अगर कोई किरण मान लो ऐसे फोकस से होती हुई आई तो ऐसे आने वाली किरण क्या होगी? समांतर हो जाएगी। बिल्कुल समांतर आई तो फोकस से गुजरेगी, और फोकस से होती हुई आई, समांतर आई तो फोकस से गुजरेगी, और फोकस से होती हुई आई तो समांतर हो जाएगी। ये किरण नंबर तीन आपको याद रहनी चाहिए, ये किरण नंबर दो आपको याद रहनी चाहिए, और ये किरण नंबर एक आपको याद रहनी चाहिए। इन तीनों के बिना अपन प्रतिबिंब निर्माण नहीं कर पाएंगे। समांतर किरणें फोकस से गुजरती हैं, प्रकाशिक केंद्र से होकर आने वाली किरणें सीधी निकल जाती हैं, और अगर कोई किरण फोकस से आ रही है तो बाद में समांतर हो जाती है। ये अच्छे से याद होना चाहिए। अब अपन शुरू करते हैं प्रतिबिंब निर्माण। Let's start. इसकी पहले कॉपी बना लेते हैं, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिएगा कैसे होगा। सबसे पहला केस ले रहे हैं प्रतिबिंब निर्माण का, अच्छे से समझिएगा। सबसे पहला केस ले रहे हैं, जैसे अपन ने अवतल दर्पण में केस लिए थे ना, बिल्कुल वैसे यहां पे भी केस लेंगे। तो सबसे पहला केस ले रहे हैं जब आपका बिंब रखा हुआ है अनंत पर। प्यारे बच्चों, बोर्ड के एग्जाम में बहुत काम आएगा, टेंथ क्लास में ध्यान से देखिएगा। बिंब रखा है अनंत पर, अनंत पर अगर कोई वस्तु अनंत पे रखी है ना, तो एक बात याद रखें कि अगर कोई वस्तु अनंत पे रखी है तो अनंत से आने वाली जो प्रकाश किरणें होती हैं, अगर कोई वस्तु अनंत पर रखी है तो अनंत से आने वाली जो प्रकाश किरणें होती हैं वो समांतर आती हैं। ये एक तय बात है। कितनी प्रकाश किरणें मंगवानी है आपको? आपको अपने काम के लिए दो प्रकाश किरणें मंगवानी है। तो जो दो प्रकाश किरणें आप मंगवा रहे हो वो कैसी आएंगी? समांतर आएंगी। ये अपन मान के चलते हैं कि अनंत से आने वाली प्रकाश किरणें समांतर होती हैं। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि अनंत वो जगह है जहां पे कोई भी पहुंच नहीं सकता। और समांतर किरणें भी जो होती हैं उनके साथ में एक बात है कि समांतर किरणें कभी भी नहीं मिलती। इसका मतलब समांतर किरणें वहां जाके मिलती जहां पे कोई पहुंच नहीं सकता। जहां कोई पहुंच नहीं सकता उसको अनंत कहते हैं। इसका मतलब समांतर किरणें अनंत पे मिलती हैं। तो ऐसे एक दिमाग में बात सेट हो गई कि अनंत से आने वाली प्रकाश किरणें समांतर होंगी। तो दो प्रकाश किरणें आप समांतर मंगवा लीजिए अनंत से, और उसके बाद आपका काम हो जाएगा। पहली किरण आपने मंगाई ऐसे, ये समांतर किरण आई। दूसरी किरण मंगवाई आपने ये, ये दो किरणें आपने मंगवा ली अनंत से, पहली ये, दूसरी ये। मैंने क्या बोला, जब दो प्रकाश किरणें मंगवाई हैं तो वो दो प्रकाश किरणें अपवर्तन के बाद जहां भी मिलेंगी, वो दो प्रकाश किरणें अपवर्तन के बाद जहां भी मिलेंगी वहां बन जाएगा उसका प्रतिबिंब। तो ये देखो, ये प्रकाश किरणें कैसे आ रही हैं? ये प्रकाश किरणें मुख्य अक्ष के समांतर आ रही हैं। तो अगर ये प्रकाश किरणें मुख्य अक्ष के समांतर आ रही हैं तो आपको पता है मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली किरणें फोकस से गुजरती हैं। तो ये पहले वाली प्रकाश किरण भी फोकस से गुजरेगी, दूसरी वाली प्रकाश किरणें भी फोकस से गुजरेंगी। तो ये दोनों प्रकाश किरण कहां से गुजरी? ये दोनों प्रकाश किरण गुजरती है फोकस से। तो यहां एक बात बिल्कुल तय है कि ये दोनों किरणें अपने आप मिली हैं और फोकस पे मिली हैं, तो प्रतिबिंब कहां बनेगा? तो आप डायरेक्ट बोल सकते हैं कि प्रतिबिंब बन रहा है फोकस पर F2 पर। तो प्रतिबिंब की स्थिति के बारे में आपने बताया। एक्चुअल में सबसे पहली बात कि स्थिति कहां है, उसकी F2 पर है। प्रतिबिंब का आकार कैसा है, प्रतिबिंब बड़ा है छोटा है कैसा है? तो वस्तु बहुत बड़ी थी, उसका प्रतिबिंब बिल्कुल एक छोटा सा डॉट की तरह बन रहा है, तो बिल्कुल बिंदु आकार आपको देखने को मिल रहा है। तो आकार है बिंदु आकार, या फिर आप बोल सकते हैं अत्यंत सूक्ष्म, अत्यंत सूक्ष्म, बिल्कुल छोटा है। क्लियर? चलिए आगे बात करते हैं। अब ये चीज देखिए प्यारे बच्चों, दूसरा केस, ये, ये एफ टू सी टू, ध्यान रखना ये जो है ना ओ और एफ, इसकी ये बीच में होना चाहिए ओ सी टू के, ठीक है, इसको फोकस कहते हैं। दूसरा केस अपन ले रहे हैं, इसका अपन को एक पहले वो बना लेना चाहिए, इस पूरे का ही अपन वो बना लेते हैं। एक सेकंड, ठीक है, इसको नेक्स्ट केस में यूज करते हैं। चलिए, तो सेकंड केस कौन सा है, जहां पे आपका जो बिंब है वो रखा होगा, जैसे इसको अपन एफ वन नाम दिया, इसको सी वन नाम दिया, C one, F one, F two और सी टू। तो इस केस में आपका जो बिंब रखा है वो है सी वन से परे रखा हुआ है। सी वन से परे रखने का क्या मतलब है ये समझिए। सी वन से परे रखने का ये मतलब है कि ये सी वन है, आपका जो बिंब है वो सी वन के इधर रखा हुआ है, ऐसे रखा हुआ है, ये आपका बिंब है। अब आपको सोचना है इसके बारे में कि इसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, ये अपना काम है इसका प्रतिबिंब बनाना। ये सी वन से परे रखा हुआ है, ये सी वन के इधर रखा हुआ है। अब इसके बारे में विचार करिए और मुझे बताइए कि इसका प्रतिबिंब किस प्रकार से बन सकता है। ट्राई करिए एक बार आप खुद अपने लेवल पे।
सोचो तरीका क्या है। सबसे पहले फॉर्मेट पे आते हैं कि आप किस फॉर्मेट को फॉलो करने वाले हो। सबसे पहला तरीका है कि जिसका भी आपको प्रतिबिंब बनाना है उससे आपको दो किरणें निकालनी पड़ेंगी। तो मुझे इस ए का प्रतिबिंब बनाना है, ये जो ए पॉइंट है ना यहाँ पे, इस ए पॉइंट का प्रतिबिंब बनाना है, तो मैं यहां से दो किरणें निकालने वाला हूं। पहली किरण में भेजूंगा समांतर, और ये समांतर किरणें कहां से गुजरेंगी आपको पता है, समांतर किरणें फोकस से गुजरती हैं, तो समांतर किरणें फोकस से गुजर जाएंगी, ये समांतर किरण गुजर गई फोकस से। दूसरी किरण में भेजूंगा इस तरह से कि वो ओ से होती भी जाए, क्योंकि ओ से होती हुई जाने वाली किरणों की एक खासियत है कि वो बिना डिस्टर्ब हुए सीधी की सीधी निकल जाती है। तो पहली किरण मैंने भेजी समांतर, जो कहां से गुजरी, फोकस से। दूसरी किरण मैंने भेजी ओ से होती हुई, जो सीधी निकल गई। अब लॉजिक ये है कि ये दो किरणें जहां भी मिलेंगी वहां बन जाएगा उसका प्रतिबिंब। तो ये दो किरणें मिल रही है यहां पे, तो इस जगह पे बन जाता है आपके ए का प्रतिबिंब। और अगर ये ए का प्रतिबिंब है ए डैश, तो उसके जस्ट ऊपर किसका बनेगा, बी डैश का। और इस हिसाब से आपका जो प्रतिबिंब है वो बिल्कुल रेडी है, आपका प्रतिबिंब ऐसे बनेगा, ये आपका प्रतिबिंब है। अब यहां से एक चीज समझ में आती है, क्लियर हुआ बच्चों? और ये ना उनको अच्छे समझ में आ रहा होगा जिन्होंने अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब निर्माण सीख रखा है। तो दर्पण वाला प्रतिबिंब निर्माण सीख रखा है तो ये बहुत जल्दी क्लियर होता है सबको। अब यहाँ क्या खासियत है इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहली बात करते हैं प्रतिबिंब के बारे में, और प्रतिबिंब में भी उसकी स्थिति के बारे में सबसे पहली बात करेंगे। कहां है उसकी स्थिति? तो आपका जो प्रतिबिंब है वो बन रहा है F2 और C2 के बीच में। तो पहली बात हो गई कि प्रतिबिंब की स्थिति है F2 तथा C2 के बीच, पहली बात। दूसरी बात क्या है, प्रतिबिंब का आकार कैसा है। तो प्रतिबिंब के बारे में एक बात बिल्कुल तय है कि बिंब इतना बड़ा है, प्रतिबिंब उसे छोटा दिख रहा है, तो प्रतिबिंब जो है वो आकार में छोटा है, आकार में बिंब से छोटा है। प्रकृति की बात करते हैं, क्या आपने इन किरणों को मिलाने में कोई जबरदस्ती करी या ये किरणें अपने आप मिल गईं? तो आपने इन किरणों को मिलाने में किसी भी प्रकार की कोई भी जबरदस्ती नहीं करी है, ये किरणें अपने आप मिली हैं। इसका मतलब ये है कि ये प्रतिबिंब आपका वास्तविक है। तो ये प्रतिबिंब कैसा है आपका, वास्तविक है, पहली बात।
दूसरी बात, ये आपको उल्टा दिख रहा है, तो इसका मतलब ये प्रतिबिंब जो है वास्तविक तथा उल्टा है। अब इसके साथ साथ इसको भी देख लेते हैं, क्योंकि यहां पे भी अपन को डिस्कस करना था प्रकृति। तो ये प्रतिबिंब कैसा है? पहले वाले में भी किरणें अपने आप मिली थी, तो जब किरणें अपने आप मिलती हैं तो प्रतिबिंब आपका वास्तविक होता है। उल्टा है कि सीधा है? भाई पॉइंट का उल्टा सीधा कैसे डिसाइड करोगे? यहां तो दिख रहा है कि उल्टा है, इसमें कैसे डिसाइड करोगे? दिमाग लगाओ। पहले वाली प्रकाश किरण अपवर्तन के बाद नीचे है और दूसरी वाली प्रकाश किरण अपवर्तन के बाद ऊपर है, इसका मतलब प्रतिबिंब उल्टा बना है। तो साफ साफ बोल सकते हैं अपन वास्तविक तथा उल्टा। ये अपन ने डिस्कस किया दूसरा सेक्शन प्रतिबिंब निर्माण का। स्क्रीनशॉट लेना चाहो ले सकते हो, फिर आगे बढ़ते हैं अपन, ठीक है। बढ़े आगे बात करें, कोई दिक्कत नहीं है। थर्ड पे आते हैं अब। थर्ड केस अभी कहाँ रखा अपन ने? अनंत पे रखा बिंब को, उसके बाद अपन ने C1 से परे रखा। अब अपन C1 और F1 के बीच में, नहीं एक मिनट, C1 पहले अपन अनंत पे रखा, फिर अपन ने C1 से परे रखा, अब अपन C1 पर रखेंगे। अगला केस ये लेंगे अपन, ध्यान से देखिएगा। थर्ड, बस इस बात का विशेष ध्यान रखना, जितना O और इसके बीच का गैप होता है उतना ही गैप आगे होना चाहिए, जितना O और F1 के बीच का गैप है उतना ही गैप इधर होना चाहिए, ठीक है। तो अब जो बिंब रखना है वो बिंब कहाँ रखना है आपको? अब आपको बिंब रखना है अपने C1 पर। तो बिंब की स्थिति के बारे में पहले बात कर लेते हैं। तो बिंब कहाँ रखा हुआ है? बिंब रखा हुआ है इस बार C1 पर। तो C1 पर आपने बिंब को रख दिया ऐसे, ये आपने बिंब रख दिया C1 के ऊपर। समझ गए, कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़े। अब क्या होगा देखिएगा, इस बिंब को थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा। हम्म, अब ठीक है। अपन पहली प्रकाश किरण भेजते हैं समांतर, क्योंकि समांतर प्रकाश किरण के बारे में एक बात है कि समांतर प्रकाश किरण फोकस से गुजरती है, तो ये पहली प्रकाश किरण आपने भेजी समांतर, और वो समांतर प्रकाश किरण कहां से गुजर गई? फोकस से गुजर गई। अब आप भेजोगे दूसरी प्रकाश किरण, दूसरी प्रकाश किरण कहां से भेजोगे? दूसरी प्रकाश किरण भेजोगे ओ से, जो बिल्कुल सीधी जाएगी। दूसरी प्रकाश किरण आपने भेजी ओ से, जो बिल्कुल सीधी जाएगी, और ओ से जाने वाली प्रकाश किरण इस प्रकार से जाती है कि वो यहां मिलती है। तो जहां वो मिली है वहां बन जाएगा, अगर इसको मैं ए बी बोल रहा हूं तो जहां ये मिली है वहां बन जाएगा ए का प्रतिबिंब ए डैश, और अगर ए डैश यहां है तो बी डैश जस्ट उसके ऊपर होगा। और सबसे मजे की बात यहां पे ये है कि आपका जो प्रतिबिंब है वो इस तरफ बनता है सी टू के ऊपर। ये खुद करके देख सकते हो आप कॉपी में, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां क्या चीज देखने को मिली कि जितना सी वन था, जितना सी वन के ऊपर बिंब रखा था, उसका प्रतिबिंब उतने ही आकार का सी टू पर आपको देखने को मिलता है। तो अभी लिखूंगा प्रतिबिंब के बारे में पॉइंट, बाकी लॉजिक आप समझो। लॉजिक केवल एक है यहां पर कि अगर आपने समांतर भेजी है किरणें तो वो फोकस से गुजरती हैं। दूसरी बात यह है कि अगर आप प्रकाशिक केंद्र से किरण भेजते हो तो प्रकाशिक केंद्र से जाने वाली किरण जो है वो बिना डिस्टर्ब हुए, बिना खुद को परेशान किए, बिना खुद को हैरान किए बिल्कुल सीधी निकल जाती है। निकल गई इस पॉइंट पे, ठीक है। चलिए आगे बात करें बच्चों। अब अपन देखते हैं इसके बारे में पॉइंट डिस्कस करते हैं। सबसे पहला पॉइंट कि आपका प्रतिबिंब कहां बन रहा है। तो सबसे पहली बात लिखेंगे प्रतिबिंब की स्थिति, कि आपका प्रतिबिंब आखिर बना कहां पर है। इंपॉर्टेंट है ना ये बात कि आपका प्रतिबिंब आखिर बना कहां पर है। तो प्रतिबिंब बना है आपका सी टू पर, ठीक है। दूसरी बात, प्रतिबिंब का आकार कैसा है, वस्तु से छोटा है, बड़ा है, क्या है। तो जितना प्रतिबिंब था उतना ही प्रतिबिंब है, तो आकार बिंब के बराबर है, आकार बिंब के बराबर है। तीसरी बात, प्रकृति कैसी है, वास्तविक है कि आभासी है। तो जो प्रतिबिंब है आपका, किरणें अपने आप मिल रही हैं, तो अगर किरणें अपने आप मिलती हैं तो उसको हम बोलते हैं वास्तविक। और बिंब आपका ऐसे रखा हुआ था, प्रतिबिंब उसका उल्टा बन रहा है, तो यह हो गया वास्तविक तथा उल्टा।
तो प्रतिबिंब कैसा बन रहा है भैया? वास्तविक तथा उल्टा। आ रहा है मजा समझने में सबको? एकदम मक्खन हो रहा है। फटाफट से लिखो कमेंट सेक्शन में एक बार फटाफट से, ताकि अपन चीजों को समझ सके और आगे बढ़ सके। फटाफट जल्दी बताइए। तो बिंब की अगली स्थिति हो गई C1 पर। अब अपन रखेंगे C1 और F1 के बीच में। कहां रखेंगे? C1 और F1 के बीच में। ये होगा फोर्थ केस। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। ठीक है, स्क्रीनशॉट फास्ट। हम्म, ठीक है, ओके। फोर्थ केस, तो अब जो आपको बिंब रखना है ना, वो बिंब पता है कहाँ रखना है? अब आपको बिंब रखना है C1 और F1 के बीच में, क्योंकि आपने केसेस कौन कौन से लिया आपको सारे केस याद होंगे। पहला आपने लिया अनंत पर, दूसरा आपने लिया अनंत और C1 के बीच, मतलब C1 से परे, फिर आपने लिया C1 पर, अब आप ले लो C1 और F1 के बीच में। ये आपका A हो गया, ये आपका B हो गया। लॉजिक केवल एक है, और वो एक लॉजिक ये है कि आपको दो किरणें भेजनी है। अगर वो दोनों किरणें समांतर, समांतर छोड़ो, अगर वो दोनों किरणें जहां भी मिली वहां उसका प्रतिबिंब बन जाएगा। पहली किरण अपन कौन सी भेजते आए हैं? पहली किरण अपन भेजते आए हैं वो जो मुख्य अक्ष के समांतर जाती है। तो पहली किरण जाएगी मुख्य अक्ष के समांतर, ऐसे। समांतर किरणें कहां से गुजरती हैं? समांतर किरणें गुजरती हैं फोकस से। तो ये जो प्रकाश किरण है ये गुजर जाएगी फोकस से। दूसरी प्रकाश किरण कहां से भेजते हैं? दूसरी प्रकाश किरण अपन भेजेंगे ओ से होती हुई, क्योंकि ओ से जाने वाली प्रकाश किरण बिल्कुल सीधी निकल जाती है बिना डिस्टर्ब हुए। तो दूसरी प्रकाश किरण बिल्कुल यहां से भेजो ओ से होती हुई गई। दोनों जहां मिलेंगी वहां प्रतिबिंब बन जाएगा। दोनों यहां मिली तो ए का प्रतिबिंब यहां बन गया ए डैश, ए डैश के जस्ट ऊपर होगा कहीं पे बी डैश, और आप उसको मिला करके तय कर सकते हैं। तो ये आपका बन गया प्रतिबिंब। दैट्स इट. अब तक तो मजा आने लगा होगा, तैयारी अच्छी हो रही होगी कि हाँ यार बढ़िया से समझ में आ रहा है। ठीक है, चलो अब इसके पॉइंट्स बनाते हैं। सबसे पहला पॉइंट प्रतिबिंब के बारे में।
कि प्रतिबिंब का, प्रतिबिंब की स्थिति के बारे में सबसे पहला पॉइंट बनाते हैं कि प्रतिबिंब की स्थिति कहाँ है। तो प्रतिबिंब आपका C2 के परे बन रहा है, C2 के उधर बन रहा है, तो प्रतिबिंब की स्थिति, स्थिति है C2 से परे। समझे? ये जो C2 है इससे परे बन रहा है आपका प्रतिबिंब। प्रतिबिंब के आकार के बारे में बात करते हैं तो अगर प्रतिबिंब के आकार के बारे में बात करें तो बिंब आपका छोटा सा, प्रतिबिंब आपका बड़ा सा, इसका मतलब प्रतिबिंब जो है वो बिंब से बड़ा है। वास्तविक है यार या आभासी है? सोचो, दिमाग लगाओ, प्रतिबिंब वास्तविक है कि आभासी है? अगर अपने आप प्रकाश किरणें मिल रही हैं तो प्रतिबिंब वास्तविक होगा। तो हमने कुछ नहीं किया, अपने आप मिल रही हैं, इसका मतलब प्रतिबिंब की जो प्रकृति है वो है वास्तविक। प्रतिबिंब सीधा बन रहा है या उल्टा बन रहा है, सोचो। तो यहां पे ये ऐसे रखा हुआ था, इसका प्रतिबिंब उल्टा बना है, मतलब प्रतिबिंब वास्तविक तथा उल्टा है। प्रतिबिंब वास्तविक तथा उल्टा है, ये बात तय होती है यहां से। हो गया, स्क्रीनशॉट ले लो। फिर अपन लास्ट केस डिस्कस करते हैं। अब करना है लास्ट केस नहीं, सेकंड लास्ट की, पांचवा केस, जहां अपन को F1 के ऊपर रखना है। करिए, खींचो इसकी फोटो, ले स्क्रीनशॉट फटाफट मोबाइल में, आगे बढ़े। फिर हो गया, बढ़े आगे, ठीक है। अब देखिए फिफ्थ पॉइंट, हम्म, अगला केस क्या है? अनंत पे रख लिया, C1 से परे रख लिया, अब रखेंगे C1 पे रख लिया, C1 F1 के बीच में रख लिया, अब रखना है F1 के ऊपर। सारे केसेस ना आपको ना एक बात तो फील हो गई होगी, जो बच्चे स्टार्टिंग से वीडियो देख रहे हैं टेंथ क्लास के, उनको पता चल गया होगा कि यार ये अवतल दर्पण से मिलता जुलता है। जी हाँ, सही कह रहे हो आप, उत्तल Lens जो है वो अवतल दर्पण से मिलता जुलता होता है। ये बात बिल्कुल सही है आपकी, इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। ठीक है, तो प्रतिबिंब C1 से अनंत पे था, उसके बाद C1 से परे रखा, C1 पे रखा, फिर C1 F1 के बीच में, अब अपन रखने जा रहे हैं F1 के ऊपर। तो अब अपन रख रहे हैं F1 के ऊपर, ये रख दिया आपने F1 के ऊपर।
अब आप ये समझने की कोशिश करो यार, इंपॉर्टेंट बात है, अब आप ये समझने की कोशिश करो कि आपको कितनी प्रकाश किरणें चाहिए प्रतिबिंब निर्माण करने के लिए। लॉजिक तो हमेशा एक ही रहता है ना, आपको कितनी प्रकाश किरणें चाहिए, मैंने बता रखा है आपको, दो प्रकाश किरणें चाहिए, एक समांतर भेजो फोकस से गुजरेगी, दूसरी को प्रकाशिक केंद्र से भेजो सीधे निकल जाएगी, जहाँ मिलना होंगी मिलेंगी, वहाँ बनता रहेगा प्रतिबिंब। ठीक है, एक सेकंड, एक सेकंड, छोटी सी गलती हो गई, मुझे इनके बीच में नहीं रखना था, मुझे इस पे रखना था, एफ के ऊपर रखना था डायरेक्टली, मुझे एफ के ऊपर रखना था। हम्म, ये थोड़ी सी मिस्टेक हो गई। मेरे जो बिंब की स्थिति थी वो अब कहाँ पर है, एफ वन पर है। हम्म, अब बात करते हैं, तो समांतर प्रकाश किरण जाएगी, फोकस से गुजरेगी, तो समांतर प्रकाश किरण भेजो, यहाँ से आपने समांतर प्रकाश किरण भेजी, ये समांतर प्रकाश किरण कहाँ से गुजर जाएगी, फोकस से। ठीक है, तो ये समांतर प्रकाश किरण कहाँ से गुजर गई, फोकस से। दूसरी प्रकाश किरण भेज दो ओ से, वो बिल्कुल सीधी निकल जाएगी। तो ये दूसरी प्रकाश किरण गई ओ से, एक सेकंड, इसमें कुछ गड़बड़ है। गड़बड़ ये है कि ओ से एफ वन की दूरी और ओ से एफ टू की दूरी सेम नहीं है, जिसके कारण थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है। एक काम करते हैं, इसको थोड़ा ठीक करते हैं, इस वाले सेक्शन को सही करने की जरूरत है। ध्यान से देखिएगा, जितनी ओ से एफ वन के बीच की दूरी है उतनी अपन को ओ से एफ टू के बीच की दूरी रखनी है। ये बहुत ज़रूरी चीज़ है, अदरवाइज डायग्राम गलत बनते हैं। तो अब आप भेजिए, समांतर किरण गई, अब आप उसको भेजिए फोकस से, और अब आप दूसरी किरण भेजिए ओ से। अब डायग्राम काफ़ी हद तक सही है। हम्म, और ओ की लोकेशन को भी थोड़ा सही करना पड़ेगा। अभी भी ये डिस्टेंस एग्जैक्टली इसके बराबर नहीं है, इसलिए गड़बड़ हो रही है, इसको ठीक करना बहुत ज़रूरी है। एक सेकेंड, हम्म, ठीक है। तो विद इन द एरर ये किरणें समांतर होनी चाहिए, ये एक बात है इंपॉर्टेंट। ओके, इसका शेप भी बोर्ड पे बनाने में डिफरेंट है थोड़ा सा। परफेक्ट अगर अपन लेंगे एक एक चीज़ को तो उसके बाद एक बात समझ में आएगी कि भाई ये दोनों किरणें समांतर होनी चाहिए।
ये दोनों किरणें एग्जैक्टली समांतर होंगी। और आपको पता है कि यार समांतर किरणें कहीं नहीं मिलती, मतलब समांतर किरणें वहाँ मिलती है जहाँ कोई पहुँच नहीं सकता। मतलब समांतर किरणें उस जगह मिलती है जिस जगह का कोई अंत नहीं है, जिस जगह का कोई अंत नहीं है वो अनंत है। इसका मतलब समांतर किरणें अनंत पर मिलती है। तो ये किरणें कहाँ जाके मिलेंगी आपकी? अनंत पर। ये फर्स्ट केस का बिल्कुल उल्टा है। अनंत पर बिंब है, प्रतिबिंब फोकस पे बन रहा है। बिंब फोकस पे है, प्रतिबिंब अनंत पर बन रहा है। ये उसका उल्टा है बच्चों, जस्ट उसका अपोजिट है, ठीक है, जस्ट उसका अपोजिट है। एक पंकज बच्चे ने पूछा है कि एफ वन और ओ के बीच में अगला केस आएगा बेटा, वो अगला केस आएगा। तो यहाँ तक ठीक है, अनंत पर। तो प्रतिबिंब के बारे में लिखना शुरू करते हैं। सबसे पहली बात लिखते हैं प्रतिबिंब की स्थिति, कि प्रतिबिंब बन कहाँ पर रहा है आखिर। तो आपका प्रतिबिंब बनने जा रहा है अनंत पर, तो प्रतिबिंब बनेगा आपका अनंत पर। दूसरी बात, प्रतिबिंब का आकार कैसा होगा। तो आप सोचो, इतने बड़े सूरज का हमारी आँख में कितना सा प्रतिबिंब बनता है। या ये मान लो कि सूरज का अगर अपन Lens के जरिए प्रतिबिंब बनाएँ तो अनंत पे रखी सूरज को अपन अनंत पे मान सकते हैं अपनी कैलकुलेशन के लिए। तो इतने बड़े सूरज का प्रतिबिंब इतना सा बनता है, तो इतने छोटे से बिंब का प्रतिबिंब बहुत बड़ा बनेगा। फील करने की कोशिश करो बच्चों, मैं आपको समझाने के लिए थोड़ा एग्जांपल ले रहा हूं डिफरेंट था कि इतना बड़ा सूरज है, सूरज बहुत बड़ा है आपको पता है, उसका प्रतिबिंब हमारे Lens के अंदर इतना सा बनता है। तो अगर इस वस्तु का प्रतिबिंब, उल्टा देखो, उल्टा सोचो, अगर सूरज बिंब है तो उसका प्रतिबिंब इतना सा बन रहा है, अब अगर ये बिंब है तो सूरज जितना प्रतिबिंब बनेगा, चमका। तो इसलिए प्रतिबिंब जो होगा वो बहुत बड़ा होगा, अत्यंत विवर्धित। अब ऐसा केस अवतल दर्पण में भी आया था, जब अपन ने फोकस पर रखा था तो वहाँ पे भी अपन ने बताया था कि अनंत पे बन रहा है प्रतिबिंब और बहुत बड़ा बन रहा है, ठीक है। तीसरा, प्रकृति कैसी होगी उसकी। तो जब बात आती है प्रकृति की, तो प्रत्येक प्रकृति में ये देखते हैं कि क्या किरणें वास्तव में जाके मिलेंगी। तो ये किरणें निकली हैं अनंत की तरफ, अनंत पे जाके मिलेंगी, इसका मतलब प्रतिबिंब बनेगा वास्तविक, और उल्टा क्योंकि ऊपर की किरणें नीचे हैं तो प्रतिबिंब बनेगा वास्तविक तथा उल्टा। हरीश ने बिल्कुल सही लिखा है, अत्यंत बड़ा, बिल्कुल सही बात है बेटा, वेरी गुड वेरी गुड। ये हो गई बात बिंब की, और बिंब कहाँ बना आपका? F1 पर बना। आगे बढ़े, पक्का आगे बढ़े, चलो अब आके इसका फोटो खींच लो यार, एक बार खींच लो इसका फोटो। और डायग्राम परफेक्ट तब बन सकता है जब Lens को थोड़ा सा पतला बनाया जाए, ये डिस्टेंस एग्जैक्टली स्केल से माप के प्रॉपर तरीके से बनाया जाए। और मैं एक छोटा सा वीडियो डालूँगा आज या कल, आज तो नहीं, कल या परसों में, जिसमें मैं आपको बनाना बताऊँगा कि आप खुद से घर पे कैसे एक ही चीज बना के देख सकते हैं। आएगा इसका छोटा सा वीडियो, देख लीजिएगा आप।
एक रचना टाइप का वीडियो होगा वो, कंस्ट्रक्शन टाइप का। ठीक है, नंबर सिक्स की बात करते हैं। अब अपन बिंब को रखने जा रहे हैं, लास्ट केस अपना आ रहा है, देखना ध्यान से, अच्छे से ध्यान दीजिएगा। आखिरी केस है आज का। कहाँ कहाँ पे रख लिया था आपने बिंब को? आपने रख लिया था अनंत पे, फिर आपने सी से सी वन से परे रख लिया, फिर आपने सी वन पे रख लिया, फिर सी वन एफ वन के बीच में रख लिया, फिर एफ वन पे रख लिया। अब आप रखने जा रहे हैं ओ और एफ वन के बीच में, या आपने रखा है ओ और एफ वन के बीच में, या आपका ए है या आपका बी है। पैटर्न वही है जो आप सोच रहे हो। समांतर किरणें गुजरती हैं फोकस से, तो समांतर किरणें गई, ये समांतर गई, कहां से गुजरेगी? फोकस से गुजरेगी। तो समांतर किरण गई, कहां से गुजर गई? फोकस से। दूसरी किरण गई जो ओ से होती हुई जा रही है, ऐसे। अब आप यहां पे एक बात समझने की कोशिश करना इंपॉर्टेंट, अगर दो किरणें ऐसे जा रही हैं तो कहीं ना कहीं मिल जाएंगी। अगर दो किरणें, समझना, अगर दो किरणें ऐसे जा रही हैं तो कहीं ना कहीं आगे मिल जाएंगी। अगर दो किरणें समांतर जा रही हैं तो अनंत पर जाकर के मिल जाएंगी। परंतु अगर दो किरणें ऐसे जा रही हैं यूं, तो अगर दो किरणों के बीच की दूरी बढ़ती जा रही है तो फिर वो आगे जाकर के कभी भी नहीं मिलेगी। ये मत सोचना कि आगे जाकर अनंत पे मिल जाएगी, अनंत पे केवल समांतर किरणें जाके मिलती हैं। अगर कोई किरणों के बीच की दूरी ऐसे बढ़ रही है, दोनों किरणें विभक्त हो रही हैं एक दूसरे से, एक दूसरे से ऐसे अलग जा रही हैं, तो वो कहीं भी नहीं मिलती हैं। तो ये दोनों किरणें ऐसी हैं, इनके बीच की दूरी धीरे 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 बढ़ती जा रही है, तो ये आगे जाके कभी भी नहीं मिलेगी, अपने आप नहीं मिलेगी, खुद से नहीं मिलेगी। तो यहां पे करनी पड़ेगी जबरदस्ती। जबरदस्ती का मतलब क्या है? जबरदस्ती का मतलब है कि आपको यहां पे आभासी प्रतिबिंब प्राप्त होगा। जबरदस्ती का मतलब है कि ये आगे जाकर के नहीं मिलेंगी, इनको पीछे ला करके मिलाना पड़ेगा। मतलब इस किरण को लेके आना पड़ेगा पीछे, ये अलग ही बीच में, ठीक है, इस किरण को भी लाना पड़ेगा पीछे, और ये पीछे कहीं पे मिलेंगी। जैसे आप देख सकते हो इस पॉइंट पे मिल गई, और यहां बन गया इसका प्रतिबिंब, और ये ए का प्रतिबिंब यहां बन गया ए डैश, और ए डैश के जस्ट नीचे हो जाएगा बी डैश, और अगर ए डैश के जस्ट नीचे बी डैश देखें, वही एक सेकेंड, मुख्य अक्षी कम पड़ गया, ठीक है। ये आपका हो गया बी डैश ए डैश। इसको बोलते हैं जबरदस्ती किरणों का मिलना, और इस प्रकार के प्रतिबिंब को बोलते हैं आभासी प्रतिबिंब। पीछे जबरदस्ती मिलाया है इसलिए डैश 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 के हिसाब से उसको शो किया है। आया मजा? अब यहां से अगर अपन प्रतिबिंब के पॉइंट लिखना शुरू करें तो प्रतिबिंब का पॉइंट नंबर वन आएगा, उसकी स्थिति कि प्रतिबिंब बन कहां पे रहा है। तो प्रतिबिंब की स्थिति जब आप देखने जाओगे तो आपका प्रतिबिंब बन रहा है सी वन से परे, तो प्रतिबिंब आपका बन रहा है सी वन से परे। दूसरा, प्रतिबिंब की प्रकृति, प्रकृति मारो गोली, आकार पहले बात करते हैं, कैसा बन रहा है, बड़ा बन रहा है, छोटा बन रहा है, कैसा बन रहा है। तो यहां पे इतना सा बिंब, इतना बड़ा प्रतिबिंब, तो बिंब से बड़ा बन रहा है। तीसरा, उसकी प्रकृति के बारे में बात करें जरा, कैसा बन रहा है, अपने आप मिलाया आपने? ना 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 ना, अपने आप मिला ना, आपने मिलाया हाँ, आपने जबरदस्ती करी हाँ, क्योंकि आप पीछे लेके गए थे, तो जबरदस्ती करोगे तो आभासी प्रतिबिंब। प्रतिबिंब सीधा बन रहा है भैया, उल्टा बन रहा है भैया, ये ऐसे रखा था ऐसे ही प्रतिबिंब बना है, इसका मतलब प्रतिबिंब सीधा है, तो आभासी तथा सीधा, दैट्स इट. आया मजा? तो वन शॉट में एक क्लास के अंदर अपन ने पूरा प्रतिबिंब निर्माण समझ लिया बढ़िया से आपके उत्तल Lens का। अवतल Lens का अगली क्लास में कर लेंगे, ठीक है। तो यहां तक की कहानी आपको अच्छे से क्लियर हो गई। लॉजिक एक ही था कि उत्तल Lens में दो ही बातें पता होनी चाहिए मोस्टली, कि समांतर प्रकाश किरणें फोकस से गुजरती हैं और ओ से जाने वाली किरणें सीधी चली जाती हैं। उसके बाद बस आपको दो किरणें भेजनी है, और जहां मिले अपने आप मिले, अपने आप मिले तो बन जाएगा आपका वास्तविक प्रतिबिंब, और अपने आप नहीं मिले, जबरदस्ती ऐसे मिलाना पड़े तो बनेगा आभासी प्रतिबिंब। और जबरदस्ती एक ही केस में करना पड़ा आपको, वो है जब प्रतिबिंब एफ और ओ के बीच में रखा था। हो गया। अगली क्लास में बात करेंगे अपन अवतल Lens द्वारा प्रतिबिंब निर्माण। दो निर्माण आते हैं उसके अंदर सिंपल से, उसके बाद में इस चैप्टर को हो सकता है अपन नेक्स्ट क्लास में खत्म ही कर दें, ठीक है। तो मिलते हैं अगली क्लास में। जाने से पहले वीडियो को लाइक कर देना है, सब्सक्राइब कर देना है चैनल को, शेयर कर देना है सबके साथ में, और टेंथ क्लास का कोर्स आराम से हो जाएगा। वन शॉट वीडियो चलेंगे आपके, दो दिन या एक दिन में एक क्लास, सिंपल कोर्स खत्म होगा बढ़िया से बिना किसी टेंशन के। तो मिलते हैं अगली क्लास में। Thanks for watching, please subscribe the channel and press the bell icon for daily notifications. अभी तक अगर आपने मैसेज नहीं किया है whatsapp पे तो कर लीजिए, वहाँ एप्लीकेशन का लिंक आता है, उसको डाउनलोड करके स्टार दीजिए और फिर उसके अंदर जाकर के टेंथ क्लास का कोर्स चेक करिए। बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर।